Hello everyone, I welcome you all to the Vocab Show, आपकी vocab preparation के लिए वन stop solution. इस शो पर हम बात करते हैं पांच वर्ड्स, ऐसे वर्ड्स जो हमारे प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में आ चुके हैं और जो आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ हम सिर्फ किसी वर्ड के सिनोनिम्स नहीं समझते हैं या उनको रट्टा नहीं मारते हैं, हम उस वर्ड को समझते हैं, उसका करेक्ट यूजेज देखते हैं कि सेंटेंस में वो वर्ड कैसे यूज़ होगा, उसका कॉन्टेक्स्ट क्या होगा। Because exams में सिर्फ सिनोनिम्स के जो क्वेश्चंस होते हैं वही नहीं आते, कॉम्प्रिहेंशन पार्ट भी होता है, वहाँ पर आपको ये चीज़ बहुत काम आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, आज का पहला वर्ड है डोलफुल। डोलफुल का मतलब क्या होता है? डोलफुल का मतलब होता है एक्सप्रेसिंग सॉरो, है ना, दुख व्यक्त करना। मोरोनफुल, मेलनकॉली एंड सोरोफुल, ग्रीफ स्ट्रिकन, मतलब कुछ भी ऐसी चीज़ जो आपको बताती कि वो दुख व्यक्त कर रहा है ना, ऐसी आ, कोई बात हो सकती है या फिर उसका एक्सप्रेशन हो सकता है, that is doleful, वो उसका बिहेवियर डोलफुल है, ठीक है। तो कोई भी चीज़ जो दुख व्यक्त कर रही है that is doleful, है ना, विलाप करना। सो, इस वर्ड को हम एक सेंटेंस के थ्रू देखते हैं, उसको समझते हैं कि, और चीज़ें देखो कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग चेंज हो सकती हैं, ठीक है। तो हम सेंटेंस के थ्रू समझ देंगे तो ज़्यादा बेटर समझ में आएगा, ठीक है। The doleful melody echoed through the empty halls, जैसा पुरानी मूवीज़ में होता था ना कि कोई पुरानी, मतलब लाइक कुछ अगर दुखी भरी, अभी भी होता है लाइक इवन मूवीज़, लाइक हम मूवी में देखते हैं कि कोई सैड सीन है तो एक बैकग्राउंड म्यूजिक है वो चल रहा है, तो लाइक वही चीज़ यहाँ पे हो रही है कि मतलब एक एम्प्टी हॉल्स में वो आवाज़ गूंज रही है जो दुख भरी है। Okay, so the next word is gruff. Gruff का मतलब क्या होता है? ग्रफ का मतलब है rough and low in pitch, कोई ऐसी चीज़ जो रफ है, ठीक है, हार्श, अब्रप्ट, अनप्लीजेंट। अब यहाँ पे देखो हार्श, अब्रप्ट, अनप्लीजेंट, तो यहाँ पे अलग अलग कॉन्टेक्स्ट की बात हो रही है कि अनप्लीजेंट वो सेंटेंस के अकॉर्डिंग होगा कि ग्रफ का मतलब क्या होगा, वहाँ पे अनप्लीजेंट होगा जब वो सेंटेंस उस तरह से यूज़ किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे असभ्य उसका मतलब लिखा हुआ है तो that is वो सेंटेंस कॉन्टेक्स्ट के ऊपर आएगा। बट हाँ, you have to keep an idea rough and low in pitch, कुछ भी चीज़ रफ है, अब्रप्ट है, लाइक अनसर्टेन है, सडन है कुछ, ठीक है, that is gruff. Okay, so इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं सेंटेंस में। The gruff voice of the old sailor added authenticity to his stories, मतलब जो ओल्ड सेलर था उसकी वॉइस में जो um, खरारापन था या फिर आप बोलो रफनेस थी, वो उसकी स्टोरीज में और ऑथेंटिसिटी डाल रही थी, मतलब uh, सच्ची लगे वो कहानी, ऐसी uh, ऐसा लग रहा था ना उसकी वॉइस से। So next word is fidelity. Fidelity का मतलब क्या होता है? फिडिलिटी का मतलब होता है faithfulness to a person, cause और बिलीफ, मतलब किसी भी चीज़ के लिए फेथफुलनेस। ओके, सो फिडिलिटी का मतलब है कि भरोसा, भरोसा, निष्ठा। निष्ठा यहाँ पे जो वर्ड लिखा हुआ, निष्ठा का मतलब क्या है कि एक loyalty. Okay, so synonyms are loyalty, devotion, allegiance and faith. किसी भी चीज़ में भरोसा जताना या फिर भरोसा होना, है ना, भरोसा शो करना, दैट इज फिडिलिटी। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल दे रखा है हमारे वर्ड वर्ड को यूज़ करते हुए सेंटेंस का, the dog showed unwavering fidelity to its owner. मतलब जो एक कुत्ता था उसने अपना, कहते हैं ना, अतुल्य भरोसा दिखाया अपने ओनर के ऊपर, है ना। जानवर ऐसे होते हैं हमारे, है ना, जो भी पेट्स होते हैं आपके, वो आपको आपसे बहुत प्यार करते हैं, तो वो आपकी हर, वो लॉयल रहते हैं, उनको कोई सेल्फिशनेस नहीं होती उनके अंदर, राइट। सो वो ये सेंटेंस बता रहा है। फिडिलिटी का मतलब क्या है? लॉयल्टी, निष्ठा, है ना, जो आज की डेट में मिलना बहुत मुश्किल है। इनफ्रक्चुअस, इनफ्रक्चुअस का मतलब क्या होता है? इनफ्रक्चुअस का मतलब होता है फ्रूटलेस, अनप्रॉफिटेबल, मतलब कुछ भी ऐसी चीज़ जो बर्बाद है, मतलब जो करना फालतू का काम है, है ना। जैसे कि आप सीरीज़ देख लो, है ना, या कोई मूवी देख लो जो बेकार की थी। मैं नहीं बोल रहा सारी मूवीज़ बेकार होती हैं, बट कुछ मूवीज़ जिसका कोई सेंस नहीं होता, still you waste time, that is infructuous. जिसको देख के आपको लगे कि यार बेकार है, अपना टाइम बर्बाद हो गया और कुछ मज़ा भी नहीं आया, है ना, दैट इज़ इनफ्रक्चुअस। सो उसके सिनोनिम्स क्या हैं? फ्रूटलेस, अनप्रोडक्टिव, बैरन, अनरिवार्डिंग, मतलब कुछ भी ऐसी चीज़ जिससे हमें प्रॉफिट नहीं हो रहा, जिससे मतलब ऐसा लग रहा है कि बर्बाद हो गया, मतलब इतना हमने एफर्ट्स डाले फिर भी बेकार है, है ना, दैट इज़ इनफ्रक्चुअस। निर्फल लिखा है यहाँ पे, बोल सकते निष्फल, मतलब ऐसी चीज़ जो मतलब करके लगे कि बेकार है, है ना, that is infructuous. So let's see a sentence. Despite they, despite their efforts, the mission turned out to be infructuous. मतलब उनके जतन करने के बाद भी जो मिशन था वो विफल रहा, मतलब वो किसी काम का नहीं रहा, उसमें से कुछ आउटपुट नहीं निकला, वो बेकार हो गया, है ना, प्रोडक्टिव नहीं रहा। So the last word for the show is garnish. Garnish का मतलब क्या होता है? गार्निश का मतलब होता है डेकोरेट करना, एम्बेलिश करना, है ना, किसी को सजाना, डेकोरेट करना, है ना। जैसे कि आपने देखा होगा कि जो आप महंगे रेस्टोरेंट्स में जाओ, है ना, तो वहाँ पे क्या होता है, रेस्टोरेंट में आपको देखने को मिलता है कि चीज़ वही होगी बट उसको प्रेजेंट करने का तरीका बहुत अलग होगा, है ना। तो जनरली गार्निश का यूज़ हम ऑर्नामेंट को सजाने के और या फिर फूड को सजाने के सेंस में यूज़ करते हैं। तो मैंने ये एग्जांपल दिया आपको कि आप रेस्टोरेंट में जा रहे हो तो आप देखोगे वहाँ पे वो बहुत अच्छे से उसको प्लेट में सजा के लाते हैं, चाहे बहुत छोटी चीज़ होगी उसको बट सजाएंगे अच्छे से, ठीक है।
तो that is garnishing. Okay, जैसे गार्निश को हम कहीं और भी यूज़ कर सकते हैं, but the main sense generally you will see it in food और ऑर्नामेंट्स। ओके, सो इसके सिनोनिम्स हैं adorn, decorate, ornament, embellish. Okay, सजाना इसका मतलब है। तो लेट्स सी एक सेंटेंस जहाँ पर ये यूज़ हुआ है। The chef used fresh herbs to garnish the dish beautifully. Okay, so जो शेफ था उसने जो पत्तियाँ होती हैं ना, देखा होगा आपने कि वो धनिया डाल देते हैं ऊपर से, लाइक है ना, डिफरेंट डिफरेंट लीव्स डालते हैं। और या फिर आपने देखा होगा जूस का ग्लास होता है उसमें साइड में खीरा लगा देते हैं, फिर नींबू लगा देते हैं, right. So that is garnishing. Okay, so that's it for today. ये पांच वर्ड्स थे, but before saying goodbye let's have a very quick revision before. So the first word was doleful. Doleful का मतलब क्या है? एक्सप्रेसिंग सोरो, मोरोनफुल, हाँ, दुखी होना, विलाप करना। Second word was gruff. Gruff का मतलब होता है rough and low in pitch, harsh, abrupt, unpleasant. Third word was fidelity. Fidelity का मतलब होता है लॉयल्टी, डिवोशन, है ना, फेथफुलनेस, निष्ठा। And next word was infructuous. Infructuous का मतलब होता है फ्रूटलेस, फ्रूटलेस, अनप्रॉफिटेबल, अनप्रोडक्टिव, ऐसी चीज़ जिसको करने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ, सब बर्बाद हो गया, है ना। And last one is garnish. Garnish का मतलब क्या है? डेकोरेट करना, एम्बेलिश करना, सजाना, स्पेशली फूड को। Okay, so that's all for today, and make sure you subscribe to the channel and be regular with the shows, and I will see you in the next one. Bye bye.